हमारे मेन क्यारेक्टर के एक्सिडेंट हो जाने के पाथ उसे लगता है शायद उसकी गर्फेंट उसके चीट कर रही है उसे पानी के लिए कुछ भी कर सकता है अलो फ्रेंट्स आज आपको तो पैरमेडि ये 2020 की एक थ्रिलर स्पैनिश मुवी एक्सप्लेंट करने वालों यहां वर भी एक्सिडेंट हुआ होता है वहां पर पहुच कर उनके विक्टीम को हस्पिटल ले जाने के लिए हेल्प करता है यह काम करते हुद एंजल का एक सिक्रेट है जिन भी लोगों क्यों हेल्प करता है अगर उनकी कोई वैल्यूबल चीज नीचे पड़ी होगी तो इस गैंग्स्टर का मूवी में आगे रोल प्लेए इसके बाद उसके घर बरम उसकी गल्फरेंट देखते हैं आज राद उसके साथ इंडिमेट हुआ एक्च्वल में यह दुनों बेबी के लिए ट्राइ कर रहे थे हैं बहुत दिन हुए पर फ्रेग्नेंट हुए नहीं थ किसी से बात करें यह वाद उसे जादा अच्छी नहीं तो वाने को किसी का मैसेज आ रहा था इंजल को लगा कि शायद कुछ प्रॉलम है इसी वज़े से उप्रेग्न हो नहीं पारे उसे होस्पिटल में जाकर चेक अप करवाने के लिए एंजल भी बहुत थी प्रॉलम नह कराता है वाब और उसे बेदा चला कि स्पर्म काण्ट बहुत ही कम है इसी वज़े से और बनने सकता वाने में कोई भी प्रॉलम नहीं था घर बनाने के बाद यह बात वह वाने को नहीं बताता इसे क्लाई करते रहना चाहिए आज राब भी वाने के साथ होना चाहता था थ करना था तो इसी वज़े से लाइबरी जा रही थी शक में अकर एंजल ने वाने का फोन चेक किया तो एक लड़की का उसे मैसेज आया हुआ था इस वज़े से जीलस हो जाता है लेकसे में लेखते हैं कि एंजल रिकार्डों के साथ अपने जॉब पर था वावरो एक आत्मी क जा रहे था वाचानक से उनका एक्सिडंट हो जाता है इस एक्सिडंट में रिकार्डों तो बज गया था उसे कुछ भी नहीं हुआ पर एंजल के पेर पर बहुत बड़ी चोट आई थी इस वज़े से लेक्स पैरलाइस्ट हो जाते हैं और वो चल फिर नहीं सकता तो इस से बहुत ज्यादा डिस्टब हो गया था वाने उसे सपोर्ट कर दिया है वैचार उसके बाहूं में रोता है हर चीज को लेकर उसे हेल्प करती थी खाना पीना हर जगा पर लेकर जाना एक रात फिर से वाने अपने क्लास्मेट के साथ लाबरेरी में जा रही थी तो एंजल वो चाता था कि हमेशा वाने का अताबता उसे मालूम हो वो फोन पर किसे बात कर दे कहा पर जाती है यह सब कुछ उसे पता चल सके इंडरनेट पर उसे एक एप के बारें पता चला यह एब उसे वाने के मोबाइल बर और अपने लाप टॉप में इंस्टॉल करना था इसे किसे बात करती किसे चैट करते कैमेरा यह सब उसे एकसेस वो सकता था एंजल को वाने के मोबाइल में अब इंस्टॉल करने के लिए टाइम मिल सकता है नीचे जाकर मेरे लिए प्लीज आइस्क्रीम लेकर आओ वाने इस बात को मान लेती है और जब वो नीचे गी तो एंजल ने अपना एप उसमें इंस्टॉल कर दिया अपने लैपटॉप से अब उस सब कुछ एकसेस कर सकता था वा भी चाहिए तुम्हारी वजह से में लिए सारी हालत हुई है और तुम सही सलामत हो यह सब सुनकर रिकार्डों को बुरा लगा वाने इंजल से है इसमें उसकी कोई भी गल्ती नहीं थी तुम्हें इस तरह इसे चीट नहीं करना चाहिए था रात में एंजल को अपने लेक बहुत ही जदा बिमार है तो रात में उससे देखने के लिए मुझे जाना पड़ता है डॉक घर पर अकिला होता है इसी वजह से वह बाग करता है एंजल डॉक की पार्किंग से बहुत ही जदा तंग आ गया था उसने मीट का पीस लिया उसमें कुछ पीन्स डाल दी अगर इसे निगर लेता है तो इसके साथ पीन्स भी उसके पेट में चली जाएगी उसकी डेथ हो जाएगी डॉक को जब पार्क में लेकर गया तो उसका पीछा एंजल ने किया दूसरी सीटी मारकर डॉक को अपने पास बुला लेता है और इस मीट के पीस को उसरों से खिला दिय इसी ने भी एंजल को एक करते होए नहीं देखा था पुरे दिनों के लिए उसने एंजल को एड्रेस करने के लिए एंजल के लिए यह विदाउट लेग्स लाइफस्टाल बहुत ही अलग थी उसके थेपिय में उससे जो नर्स हेल्प कर रही थी उसका नाम था सैंडरा रह एंजल ने आज उसे कहा कि इससे जादा अब में एक्जरसाइज नहीं कर सकता वह बहुत जादा थक चुगा था पर सैंडरा ने उसके वेल चेर एक दूर के कोने में रख दे एंजल से गाँ कि जाओ और उसके बैठ जाओ एंजल बैठते हो और सैंडरा की करीब आजाता है उ रहे थे तो वाने नों से कहा कि एक इंडांशीप है जो से करियर के लिए बहुत ही अच्छी होगी और वह सी करनी थी अगर वह इंडाशीप करती है तो पैसे ज़रा घर में काम आएंगे यह बात एंजल को अच्छी नहीं लगती है वह ता कि फिर हम दोरों जी कैसे पाएं उसने घर में पैन के लिट होने की कोशिश की पर उसे कहीं भी मिल नहीं पाते हैं वाने जिस जगह पर हमेशा पिल्स रखती है वहाँ पर आज मुझूद नहीं थे सुबहां उने पर एंजल वाने काई वेट कर रहा था उसे बहुत टाटता है कि तुमने मुझे रात बर पेन में रखा वाने को लगा था कि उसने एक्स्टा मेडिसिन लाइव हुई थी पर भूल चुकी थी उसे बहुत बुरा लगता है और जल्दी से एंजल के लिए मेड वाने से रोक रहा है वाने ने भी अपने फ्रेंड से कहा कि मैंने कवे भी एंजल को लाइक नहीं किया था यह वात सुनकर एंजल को बुरा लगा वो डिसाड़ करता है कि अपनी रिलेशंशिप में एफ़र्स डालेगा आज रात उसने वाने के लिए कोग किया उसके साथ एक रोमेंटिक सा डिनर वो करना चाहता था उसके लिए एक ज्रेस बिलाई थी जो वाने को पहनने के लिए यह सब देखतार वाने सप्राइस थी एंजल ने वाने से का जो इंटरंशिप तुम करना चाहती थी यह तुम एक्सेप्ट कर लेनी चाहिए अब आज से सब कुछ पदर जाएगा मैं हमारी रिलेशनशिप के लिए बहुत सारे एफर्स करूंगा एंग नहीं शुरुवात के लिए टोस्ट करता है आज रात दोनों इंटिमेट हो गये पर एंजल कुछ भी फील नहीं कर पा रहा था वाने ने भी आज डिसाइड किया था यह है इस बात से बहुत ही जादो गुस्ता होगी अपने सारी कपड़े उसने लिए और तुरंध हैं से चली जाती है एंजल जब शावर से बहार आया तो आसपास वाने नहीं थी उसका सारा सामन उपने साथ लेकर गई थी एंजल ने उसे चो ट्रेस दिया था सिर्फ वही अबने थेरेपी कंटिन्यू की थी उसका मॉरल अब भी स्टॉंग था कोई भी उसे पैरलाइस्ट आदमी की तरह ट्रीट करें यह बात उसे अच्छी नहीं लगती थी एक दिन उसने वाने का पीछा किया तो नोटीस करता है कि वाने रिकार्डों के साथ है रिकार्डों ए रिकार्डों ने जान पुछकर वाइक्सिरंट करवाय हुआ था उसने रिवेंज लेने की सोच ली थी वो फिर अपने फ्रेंड की मदद लेकर एक हॉस्पिटल में गया वहाँ पर इलीगल यों मॉर्फिन बाय कर लेता है जो नशी की दबाई है अगली दिन उसने वाने का पीछा किया उसे आता है कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी है वाने ने कहा कि मैं तुमसे कुछ भी कहना नहीं चाहती है एंजले कहा लास्ट टाइम में सिर्फ तुम्हें देखना जाता था कुटबाय कहना जाता था वाने को भी उस पर तरस आ जाता है उसके साथ जलने गर पुरी तरीगे से मैस था एंजल ले कहा कि तुम्हारी चीज़े बेडरू में रखी हुई है युच्छे ने कहा कि नीचे नीचे जब थ्यान नहीं था टो एंजल मॉर्फइन का इंजेक्शन उसे इंजेक कर दिया इससे उप्योश हो गई अब इंजल उसके हात पेर बां मेसेज़ नहीं करता है ये मैसेज लिखने के बाद मोबाइल पानी में फेक देता है वाने को चाहता है मुझे तुम्हारे और रिखर के नेगंbasisenda आठीचος के बारे मुझे यहां से जाने दो फिर बांद देता है रहले दिन नेवर उसके सुनी भात मनें वाने तुम्हारे साथ है एंजल गहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है नेवर ने बहुत ही लाउड सा म्यूजिक भी सुना था इसकी भी उसने कंप्लेंड की और शूर था कि किसी लड़की की आवाज आ रही थी एंजल उसे गहता है कल मैंने सेक्स वरकर को घर बर बुलाय हुआ इसी वज़े से उसकी आवास्तों में आ रही होगी नेवर इस बात को मान गया यहां से और चला जाता है अमनी थेरे भी लेते हुए एंजल आज खुश था सैंडरा ने पूछा कि आज हुआ क्या है एंजल ने कहा कि मेरी गल्फरेंट है हमें बेबी होने वाला है सैंडरा अल्मोस एंजल का मजाक ले रही थी तो इसी वज़े से हर्ड करने के लिए इस सब चीजों से बता दी हो जब घर पर आया तो रिकार्डो उसके बिल्डिंग के निचे उसका वेट कर रहा था रिकार्डो गयता है वाने और में हम दोनों रिलेशन्शिप में थे बताने वा पर आकर एंजल ने वाने से घा कि तुम्हें शावर वेकरा लेना चाहिए वाने उटने की कोशिश करते हैं उसके लेक्स पैरलाइस्ट हो चुके थे एंजल नों से दबाई देकर उसके लेक्स को पैरलाइस कर दिया था इस बात से वह बहुत ही जदा डिस्टब हो गई वो कि बेबी को लेकर पूरी दरीगे से ब्लांस बन रहे थे लोके का फायता उटा गर्वाने शराप की पॉड़ल एंजल की सर में टा देती है वह के लिए बहुत चिलाई वहां से निकलने की कुशिश कर रही थी एंजल ने उसे फिर से भेहुश कर देता है वाने की चीके सू लेकर उसे अब रॉलम में लिए कि नेबर का क्या किया जाएंगां फर्वाने के को कंट्रोल में कर लिया आज राते वाने की पॉकिट में से चावीद निकाली वो डारेक्क लिए खर पर गया और छुब चाएंगे कर अगली सुबा एंजल से मिलने के लिए पुलीस आया रिकार्डो ने पहले पुलीस को कौल किया हुआ था वाने अचनक से गायव हो गई यह बात उसे बहुत ही अजीव लगी थी वो पुलीस को समझाने की कोशिश करता कि वो प्रेइगनन थी और हम दोनों बहुत ही जादा ख कर रहा था पर एंजल कहता है कि मुझे बहुत ही जादा लेज़ में पेन होता है इसी वज़े से मैं इसी यूज़ करता हूं पुलीस को भी जादा कुछ शक नहीं होता और वहां से और चले गए पुलीस के जाने के बाद वाने को होश आया एंजल उसके लिए एक हेल्दी ब्रेकफास्स बनाता है कहता है कि बेबी के लिए अच्छा खाना उसे मिलना चाहिए डेड ओल्ड उमन से एंजल ने जो रिंग चुराए थी यही रिंग उसने वाने को दी और पूछा क्या तुम उससे शादी करोगी वह एंजल को अच्छा फिल कराने के लिए हां कह देत बड़ी चालागे से उसने इसे चुपा लिया वाने की दवियर जरा खराब थी तो उसके लिए मेडिसीन लेने के लिए रात में इंजल घह से बहार निकलता है मोगे का फाइदा उटाकर वाने ने चाकु निकाल लिया उसे अपने आपको फ्री कर दिया इंजल ने डोर को बहां से लॉक किया था तो उस चाकू से उस डौर को उसने तोड़ दिया वह उस्टगर करते लिफ्ट तक आए पर एंजल घर में कुछ भूल गया था तो फेर से वापस आता है उसने वाने को देख लिया उसको पीछा करने लग गया वाने डर कर स्टेर से नीचे गिर दिया तो एंजल भी उसके पीछे विचा रहा था उसे पकड़ लेता है तो वाने ने बहुत स्ट्रगर किया फाइनली अपना चाकू लेकर वह एंजल वर वार कर दिया इस फाइट में एंजल ने अपना कंट्रोल लूस किया और वह नीचे घिर रहा था वह अगर मरेगा तो वान बेवी हो चुकी थी वह कुछ भी बोल भी नहीं सकता था हॉस्पिटल में एंजल से मिलने के लिए वाने आई वाने के पेड़ में एक हेल्दी बेवी भी था एंजल ने उसको इतनी तखलीव दी थी फिर भी वो सेफ थी फाइनली वह एंजल से कहते है कि अब में तुमारा